नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आज हम कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं अपने सेवेंथ चैप्टर यानी कि इक्विलिब्रियम या फिर साम्यावस्था के, जो कि आपके एग्जाम में भी काम आ सकते हैं और इनसे रिलेटेड क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में बन सकते हैं। तो इनको अच्छे से समझना है और इन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चंस की आपको और ज्यादा प्रैक्टिस भी करनी है, ठीक है। तो देखिए, इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित अभिक्रिया के लिए साम्यावस्था या फिर इक्विलिब्रियम में केसी यानी कि साम्य नियतांक या फिर साम्य स्थिरांक या फिर इक्विलिब्रियम कांस्टेंट क्या होगा। तो देखिए, आपको एक इक्वेशन दी गई है twice S O two plus O two और ये एक रिवर्सिबल इक्वेशन है या फिर उत्क्रमणीय अभिक्रिया है जो कि उत्पाद की तरफ या फिर प्रोडक्ट की तरफ हमें दिख रहा है ट्वाइस एस ओ थ्री। यहाँ पर आपको विभिन्न पदार्थों की मोलर सांद्रताएं या फिर मोलर कॉन्सेंट्रेशंस भी दी गई हैं, जैसे कि एस ओ टू के लिए जो मोलर कॉन्सेंट्रेशन है वो 0.6 मोलर या फिर 0.6 मोल प्रति लीटर है। ओ टू के लिए जो मोलर कॉन्सेंट्रेशन है वो 0.82 मोलर या फिर 0.82 मोल प्रति लीटर है, ठीक है। और ऐसे ही एस ओ थ्री के लिए जो मोलर कॉन्सेंट्रेशन का मान है वो है 1.90 मोलर या फिर 1.90 मोल प्रति लीटर। तो इसका सोल्यूशन देखते हैं कि इसे हम कैसे सॉल्व करेंगे। सबसे पहले जब भी एग्जाम में इस टाइप का कोई क्वेश्चन आए तो आपको ये जो गिवन इक्वेशन है या जो ये रासायनिक अभिक्रिया है इसको आपने एक बार लिखना है, ठीक है। तो ट्वाइस एस ओ टू जो कि गैसियस स्टेट में है प्लस ओ टू जो कि गैसियस स्टेट में है और ये एक रिवर्सिबल रिएक्शन है, यानी कि उत्क्रमणीय अभिक्रिया है और बन रहा है ट्वाइस एस ओ थ्री जो कि गैसियस स्टेट में है। ठीक है, आपको ज्ञात क्या करना है, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की वैल्यू या फिर साम्य नियतांक का मान। ठीक है, और हम लोगों को मालूम है कि जो साम्य नियतांक होता है या फिर जो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट होता है उसे कैसे ज्ञात किया जाता है, तो के सी इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, जो मोलर सांद्रताएं या फिर मोलर कॉन्सेंट्रेशंस हैं प्रोडक्ट्स की तरफ उनका गुणनफल या फिर उनका प्रोडक्ट। ठीक है, तो यहाँ पर ट्वाइस एस ओ थ्री है तो ये क्या हो जाएगा, एस ओ थ्री और पावर में क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। ठीक है, अपॉन क्या हो जाएगा, देखिए जो रिएक्टेंट्स है उनका गुणनफल या फिर उनका प्रोडक्ट, तो एस ओ टू और इसकी पावर में क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा, इन टू ओ टू की मोलर कॉन्सेंट्रेशन और इसकी पावर में तो वन ही रहेगा। अब इनकी मोलर कॉन्सेंट्रेशंस की जो वैल्यूज हमें दी गई हैं उनकी जगह पर इन्हें पुट करेंगे तो देखिए ये क्या हो जाएगा, 1.9 मोलर इंटू 1.9 मोलर अपॉन एस ओ टू। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर क्या गिवन है, 0.6, तो 0.6 का स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, तो 0.6 मोलर इंटू 0.6 मोलर इंटू ओ टू के लिए जो मोलर सांद्रता है या फिर मोलर कॉन्सेंट्रेशन है उसका मान क्या है, 0.82 मोलर या फिर 0.82 मोल प्रति लीटर। ठीक है, तो यहाँ से के सी की जो वैल्यू आ जाएगी जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगी 12.229 मोलर, या फिर आप इसको और क्या लिख सकते हैं, 12.229 मोल प्रति लीटर। ठीक है, तो इतना आपको समझ में आ गया ये वाला क्वेश्चन। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक निश्चित ताप और 10 टू द पावर 5 पास्कल के कुल दाब यानी कि टोटल प्रेशर पर आयोडीन वाष्प में निम्न साम्य पर आयतन के अनुसार 40% आयोडीन परमाणु होते हैं। जैसे कि आपको ये एक रिएक्शन या फिर इक्वेशन के फॉर्म में दिया गया है। ठीक है, इस साम्य के लिए आपको के पी की गणना करनी है। तो आपको समझ में आ रहा है कि आपको साम्य नियतांक या फिर इक्विलिब्रियम कांस्टेंट निकालना है, लेकिन किसके टर्म्स में, पार्शियल प्रेशर्स के टर्म्स में। ठीक है, तो हमें जितनी भी अभी डेटा दिया गया है, पहले तो हमारा सबसे पहले काम यही होता है कि हम उसको नोट करें। ठीक है, तो हम लोग क्या लिख सकते हैं, साम्य मिश्रण का कुल दाब, तो हमें टोटल प्रेशर जो दिया गया है उसे हमने यहाँ पर नोट करना है। कितना दिया गया है? तो ये गिवन है ten to the power five pascal, तो इसको हमने इस तरीके से यहाँ पर नोट कर लिया, ठीक है। अब हमें नेक्स्ट क्या दिया गया है कि आयोडीन परमाणुओं का जो आंशिक दाब है या फिर पार्शियल प्रेशर है वो हम कैसे ज्ञात कर सकते हैं, क्योंकि हमें यहाँ पर 40% आयोडीन परमाणु या फिर एटम्स के रूप में बोला गया है, ठीक है। तो चलिए इसको लिखते हैं। अब हम क्या लिख सकते हैं कि आयोडीन परमाणुओं का आंशिक दाब या फिर पार्शियल प्रेशर वो आप किस तरीके से ज्ञात करेंगे। तो आपको पता है कि टोटल प्रेशर या फिर टोटल दाब कितना दिया गया है, ten to the power five pascal दिया गया है, और 40% का क्या मतलब है कि यहाँ पर आप ten to the power five pascal का 40% अगर ज्ञात करेंगे तो आपको इसका मान या फिर इसकी वैल्यू ज्ञात हो जाएगी, ठीक है। तो 40 upon hundred into ten to the power five pascal equals to क्या हो जाएगा, यहाँ से ये आ जाएगा 0.4 into ten to the power five pascal, ठीक है। तो अगर आयोडीन परमाणु या फिर एटम्स के लिए जो पार्शियल प्रेशर है वो 40% हमने वॉल्यूम के अकॉर्डिंग या आयतन के अनुसार यहाँ पर ज्ञात किया, ठीक है। तो वैसे ही हम आयोडीन अणुओं यानी कि जो I2 या फिर मॉलिक्यूल के रूप में जो आयोडीन नजर आ रहा है इसके लिए भी हम आंशिक दाब या फिर पार्शियल प्रेशर ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर 40% आयोडीन परमाणु के लिए है तो 60% किसके लिए हो जाएगा, आयोडीन अणुओं के लिए हो जाएगा। तो हम लिख सकते हैं कि आयोडीन अणुओं या फिर आयोडीन मॉलिक्यूल्स, जिसको हम क्या लिखेंगे, I2, इसके लिए जो आंशिक दाब है या फिर पार्शियल प्रेशर है वो बराबर हो जाएगा 60 upon hundred into ten to the power five pascal, ठीक है। और ये इक्वल्स टू आ जाएगा 0.6 into ten to the power five pascal के, ठीक है। तो अब बढ़ाते हैं इस पेज को आगे क्योंकि ये भर चुका है, ठीक है। आप अपनी कॉपी में उसी के साथ में नोट कर सकते हैं। तो देखिए अब हम फिर से उसी इक्वेशन को लिखेंगे जो कि हमें क्वेश्चन में दी गई है। I2 जो कि गैसियस फॉर्म में है और उत्पाद की तरफ ट्वाइस I जो कि गैसियस फॉर्म में है, ठीक है। तो यहाँ पर जो पार्शियल प्रेशर है वो कितना है अणुओं के लिए, तो वो है 0.6 into ten to the power five pascal, ठीक है। और इधर परमाणु या फिर एटम्स के लिए क्या है, तो 0.4 into ten to the power five pascal, ठीक है। अब क्या आप साम्य नियतांक या फिर इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की वैल्यू ज्ञात कर सकते हैं? तो के पी इक्वल्स टू हो जाएगी पी स्क्वेयर आई, ठीक है, अपॉन पी आई टू, ठीक है, इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, ये इसमें वैल्यूज पुट कर दीजिए तो 0.4 point four into ten to the power five pascal और इसका हो जाएगा स्क्वायर, ठीक है, अपॉन आई टू के लिए जो आंशिक दाब है वो क्या हो जाएगा 0.6 point six into ten to the power five pascal, ठीक है। और जब आप इसको सॉल्व करेंगे, इसको डिवाइड करेंगे तो आपके पास आ जाएगा 2.67 into ten to the power four pascal, ठीक है। तो यही वैल्यू हो गई यहाँ पर किसकी, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट या फिर साम्य नियतांक की, किसके पदों में, पार्शियल प्रेशर या फिर आंशिक दाब के पदों में। तो ये क्वेश्चन भी हो गया हमारा सॉल्व। अब चल के देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन है कि एक गैसीय अभिक्रिया का साम्य स्थिरांक व्यंजक यानी कि इक्विलिब्रियम कांस्टेंट एक्सप्रेशन निम्नवत है, K C equals to N H three, यहाँ पर पावर में लगा है फोर, ओ टू पावर में लगा है फाइव, अपॉन एन ओ पावर में लगा है फोर और एच टू ओ जिसकी पावर में है सिक्स। तो इस व्यंजक या फिर इस एक्सप्रेशन के संगत आपको संतुलित रासायनिक समीकरण या फिर एक बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन लिखनी है। तो अगर हमें दिए गए एक्सप्रेशन के लिए बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन लिखनी है तो हमको मालूम होता है कि जो साम्य स्थिरांक या फिर इक्विलिब्रियम कांस्टेंट होता है मोलर कॉन्सेंट्रेशंस या फिर मोलर सांद्रता के पदों में, तो हम लोग इसको किस तरीके से लिखते हैं, हम न्यूमरेटर में प्रोडक्ट्स का गुणनफल यानी कि उत्पादों का गुणनफल और उन पर जो स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट्स होते हैं उन्हें पावर के रूप में या घात के रूप में लिखते हैं। और अपॉन में क्या आता है, जो रिएक्टेंट या फिर अभिकारकों के गुणनफल होते हैं और उनके स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट्स या फिर स्टोइकियोमेट्रिक गुणांकों को उनकी घातों या फिर पावर्स के रूप में लिखते हैं, ठीक है। तो इसके लिए अगर हमें एक रासायनिक अभिक्रिया या फिर एक बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन लिखनी होगी तो हम लिख सकते हैं, देखिए ये दोनों किधर साइड पे आएंगे, रिएक्टेंट्स की तरफ पे यानी कि अभिकारकों की तरफ पे, और जो पावर्स के रूप में लिखे गए हैं या फिर घातों के रूप में लिखे गए हैं ये बनेंगे स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट्स, है ना। तो यहाँ पर आ जाएगा फोर एन ओ यानी कि नाइट्रिक ऑक्साइड जो कि है गैसियस फॉर्म में, प्लस सिक्स एच टू ओ ये भी है गैसियस फॉर्म में। ये एक रिवर्सिबल रिएक्शन होगी या फिर उत्क्रमणीय अभिक्रिया होगी। और इधर साइड पर क्या आ जाएगा, four N H three plus five O two, ठीक है, और ये दोनों ही गैसियस फॉर्म में होंगे। तो इस तरीके से अगर आपको एक्सप्रेशन दिया जाए साम्य स्थिरांक या फिर इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के लिए, और अगर आपको संतुलित रासायनिक समीकरण या फिर बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन लिखनी हो तो आप लिख सकते हैं, है ना। तो ये क्वेश्चन भी हो गया हमारा सॉल्व। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित स्पीशीजों को लुईस अम्ल यानी कि लुईस एसिड और लुईस क्षार यानी कि लुईस बेस में वर्गीकृत कीजिए। तो इसमें पहला है ओ एच निगेटिव आयन और दूसरा है बी सी एल थ्री यानी कि बोरॉन ट्राइक्लोराइड। तो सबसे पहले देखेंगे ओ एच नेगेटिव आयन को, क्योंकि जो ये ओ एच नेगेटिव आयन है ये एक इलेक्ट्रॉन युग्म को क्या कर सकता है, त्याग सकता है या फिर दान कर सकता है, इसीलिए ये क्या कहलाएगा, ये कहलाएगा लुईस क्षार या फिर लुईस बेस। दूसरी तरफ बोरॉन ट्राइक्लोराइड ये एक इलेक्ट्रॉन पेयर को क्या कर सकता है, ग्रहण कर सकता है, क्योंकि जो बोरॉन एटम होता है वो इलेक्ट्रॉन न्यून होता है या फिर उसके पास में इलेक्ट्रॉन की कमी होती है, ठीक है। और जो भी पदार्थ इलेक्ट्रॉनों को ग्रहण करते हैं वो क्या कहलाते हैं, वो कहलाते हैं एसिड। तो ये हो गया यहाँ पर लुईस अम्ल, ठीक है। तो ये वाला क्वेश्चन भी हम लोगों ने कर लिया सॉल्व। अब चल के नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन है दो सौ अट्ठानबे केल्विन या फिर 298 केल्विन ताप पर हाइड्रोजन फ्लोराइड HCOOH यानी कि फॉर्मिक एसिड या फिर फॉर्मिक अम्ल और HCN यानी कि हाइड्रोजन साइनाइड के आयनन स्थिरांक या फिर आयनाइजेशन कॉन्स्टेंट्स क्रमशः दिए गए हैं आपको 6.8 point eight into ten to the power minus four इसके लिए हाइड्रोजन फ्लोराइड के लिए, HCOOH यानी कि फॉर्मिक एसिड के लिए 1.8 point eight into ten to the power minus four, hydrogen cyanide के लिए 4.8 point eight into ten to the power minus nine, इस तरीके से हैं। तो इनके संगत संयुग्मी क्षार यानी कि जो इनके कॉन्जुगेट बेसिस हैं इनके आयनन स्थिरांक या फिर आयनाइजेशन कॉन्स्टेंट्स की आपको गणना करनी है। तो देखिए हमने विभिन्न आयनन स्थिरांकों या फिर आयनाइजेशन कॉन्स्टेंट्स के बीच में एक रिलेशन देखा था जो कि क्या था, K A into K B equals to K W, ठीक है। तो इसी वाले फॉर्मूले का हमने यूज करना है इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, ठीक है। के ए कौन सा कांस्टेंट होगा, जो अम्लों के लिए है, ठीक है, यानी कि एसिड्स के लिए। के बी कौन सा कांस्टेंट होगा, जो कि इनके संयुग्मी क्षारों यानी कि बेस के लिए है, ठीक है। और इन दोनों का ही गुणनफल या फिर प्रोडक्ट एक कांस्टेंट के बराबर होता है, ठीक है। तो देखिए इससे ही हम सॉल्व करेंगे इस क्वेश्चन को। अब सबसे पहले हम किसके बारे में बात करेंगे, हाइड्रोजन फ्लोराइड के बारे में बात करेंगे। तो हम यहाँ पर लिख लेते हैं हाइड्रोजन फ्लोराइड के लिए, हाइड्रोजन फ्लोराइड के लिए आपको के ए का मान तो गिवन है, तो आप क्या लिख सकते हैं, K A equals to six point eight into ten to the power minus four, ठीक है।
और हमको पता है के डब्ल्यू का मान कितना हो जाएगा? Ten to the power minus fourteen, क्योंकि दो सौ अट्ठानबे केल्विन पर, यानी कि रूम टेम्परेचर या फिर कमरे के ताप पर जो जल का आयनिक गुणनफल या फिर आयनिक प्रोडक्ट होता है वो कितना होता है? Ten to the power minus fourteen होता है, ठीक है। तो इस फॉर्मूले में पुट करते हैं और के बी की वैल्यू ज्ञात करते हैं। तो इस फॉर्मूले से के बी इक्वल्स टू क्या हो जाना चाहिए? के डब्ल्यू अपॉन के ए, ठीक है। और ये इक्वल्स टू किसके हो जाएगा? Ten to the power minus fourteen upon six point eight into ten to the power minus four के, ठीक है। अब इसको आप सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा one point five into ten to the power minus eleven. तो यहाँ पर जो ये अम्ल है या फिर जो एसिड है हाइड्रोजन फ्लोराइड, इसके संयुग्मी क्षार का आयनन स्थिरांक या फिर आयनाइजेशन कांस्टेंट का मान कितना आ गया है? 1.5 point five into ten to the power minus eleven, ठीक है। नेक्स्ट वाला करते हैं जो कि है फॉर्मिक एसिड या फिर फॉर्मिक अम्ल के लिए। तो H C O O H के लिए सेम टू सेम इसी फॉर्मूले में पुट करना है आपने वैल्यूज, और आपके पास में इसका जो कॉन्जुगेटेड बेस है उसका आयनाइजेशन कांस्टेंट का मान पता चल जाएगा। तो के ए की वैल्यू यहाँ पर कितनी है? 1.8 point eight into ten to the power minus four है, ठीक है। आपको के बी का मान ज्ञात करना है तो K B equals to K W upon K A equals to, देखिए के डब्ल्यू तो रूम टेम्परेचर पे बात कर रहे हैं तो ten to the power minus fourteen ही रहेगा, अपॉन के ए कितना हो जाएगा one point eight into ten to the power minus four, जो कि इक्वल्स टू किसके हो जाएगा five point six into ten to the power minus eleven के। तो इस तरीके से हमने फॉर्मिक एसिड के लिए जो संयुग्मी क्षार होगा उसका या फिर कॉन्जुगेटेड बेस होगा उसका आयनाइजेशन कांस्टेंट का मान भी ज्ञात कर लिया है। अब नेक्स्ट इसमें कौन सा पदार्थ था या फिर कौन से अम्ल के बारे में हम बात करेंगे, एच सी एन यानी कि हाइड्रोजन साइनाइड के लिए। तो यहाँ पर भी आपको क्वेश्चन में इसके लिए के ए का मान आपको दिया गया है, तो लिख लीजिए उसे सबसे पहले। के ए इक्वल्स टू है 4.8 point eight into ten to the power minus nine. K B equals to क्या हो जाएगा, के डब्ल्यू अपॉन के ए, और यहाँ पर वैल्यूज पुट कर दीजिए ten to the power minus fourteen upon four point eight into ten to the power minus nine. जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपके पास वैल्यू आ जाएगी two point zero eight into ten to the power minus six. तो हमने हाइड्रोजन साइनाइड का जो कॉन्जुगेटेड बेस होगा उसका आयनाइजेशन कांस्टेंट या फिर आयनन स्थिरांक का मान भी ज्ञात कर लिया है, ठीक है। अब चल के देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन है कि 310 केल्विन तापमान पर जल का आयनिक गुणनफल या फिर आयनिक प्रोडक्ट 2.7 point seven into ten to the power minus fourteen है। इस ताप पर उदासीन जल का पीएच मान ज्ञात कीजिए। अब देखिए, इस क्वेश्चन में हमें क्या दिया गया है कि उदासीन जल का पीएच हमको ज्ञात करना है। तो हम लिख सकते हैं चूंकि जल उदासीन है, ठीक है, तो इसीलिए जो H3O पॉजिटिव आयन की सांद्रता होगी वो किसके इक्वल हो जाएगी, यहाँ पर वो इक्वल हो जाएगी OH निगेटिव आयन की सांद्रता या फिर कॉन्सेंट्रेशन के, ठीक है। और हमें एक बात और भी मालूम है कि Kw यानी कि जो जल का आयनिक गुणनफल होता है वो बराबर होता है H3O पॉजिटिव आयन की सांद्रता इनटू OH निगेटिव आयन की सांद्रता या फिर कॉन्सेंट्रेशन के, जो कि हमें क्वेश्चन में दी गई है। कितनी वैल्यू है इसकी, 2.7 point seven into ten to the power minus fourteen. तो इसलिए क्या हो जाएगा, देखिए H3O पॉजिटिव यानी कि हाइड्रोनियम आयन की जो मोलर सांद्रता या फिर मोलर कॉन्सेंट्रेशन है वो OH नेगेटिव आयन की मोलर कॉन्सेंट्रेशन के इक्वल है। तो यहाँ पर हम लोग Kw इक्वल्स टू दोनों ही जगह पर हाइड्रोनियम आयन यानी कि H3O पॉजिटिव रख सकते हैं, OH नेगेटिव की जगह पर भी, ठीक है। तो जब हम इस तरीके से इसकी वैल्यू पुट करेंगे तो ये H3O पॉजिटिव का स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है, और जो कि इक्वल किसके होगा, इसी के इक्वल होगा, 2.7 point seven into ten to the power minus fourteen के इक्वल होगा। या फिर अगर हम इसका स्क्वायर हटाना चाहें तब H3O पॉजिटिव की जो मोलर सांद्रता या फिर मोलर कॉन्सेंट्रेशन हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, वन बाई टू हो जाएगी या फिर स्क्वायर रूट हो जाएगा, ठीक है। तो 2.7 point seven into ten to the power minus fourteen का क्या करना है हमें, स्क्वायर रूट या फिर वर्गमूल करना है, जो कि बराबर हो जाएगा 1.643 into ten to the power minus seven के, ठीक है। अब हमें क्या ज्ञात करना है क्वेश्चन में, तो जल का पीएच मान हमको ज्ञात करना है, तो हम लोग इसको इजीली ज्ञात कर सकते हैं। जल का पीएच इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, minus log H3O positive ion की जो सांद्रता है, ठीक है, तो इक्वल्स टू माइनस लॉग, अब वैल्यू क्या है इसकी, तो ये हमने अभी अभी ज्ञात की है 1.643 into ten to the power minus seven, ठीक है। अब हमें इस लॉग का जो मान है इसको सॉल्व करना होगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं इस पेज को ही आगे बढ़ाती हूँ, फिर हम यहाँ पर इसको सॉल्व करते हैं। तो जल का पीएच यहाँ पर बराबर हो जाएगा, देखिए माइनस इंटू ये वाला जो माइनस सेवन है वो यहाँ पर आ जाएगा, तो इसको मैथमेटिक्स में आप सॉल्व करते हैं, है ना, लॉग्स वाले क्वेश्चन। तो लॉग 1.643, ठीक है, इक्वल्स टू किसके हो जाएगा? ये हो जाएगा seven minus log one point six four three के, ठीक है। अभी log 1.643 की वैल्यू हमको यहाँ पर पुट करनी होगी, तो 7 माइनस 0.2156 होती है इसकी वैल्यू, और ये इक्वल्स टू किसके आ जाएगा? 6.78 के आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर इस क्वेश्चन में जल का पीएच मान या फिर पीएच वैल्यू 6.78 ज्ञात कर ली। अब आप इन क्वेश्चंस को अच्छे से सॉल्व कीजिए, इनसे रिलेटेड और क्वेश्चंस को भी अपने बुक से सॉल्व करते रहिए और लेक्चर्स को रिवाइज करते रहिए।